हेलो जी, नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों और प्यारे दोस्तों। आप सबकी डिमांड पर me and my class आपके लिए लेके आया है भारतीय राजनीतिक चिंतन में बहुत ही इंपॉर्टेंट और मोस्ट आपके एग्जाम के लिए राजा राममोहन राय, राजा राममोहन राय। अब इनका थोड़ा तो हमने एज ए बायोग्राफी आपके सामने ये पहले ही लिख दी क्योंकि सीधा हम इनके राजनीतिक विचारों पर फोकस करेंगे, क्योंकि ये जो है ना, ये जो टॉपिक जो आपको पढ़ा रहे हैं ये फर्स्ट ईयर के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है, सेकंड ईयर के लिए, थर्ड ईयर, M.A के लिए भी। अब वो अलग अलग यूनिवर्सिटी है ना, तो उस अकॉर्डिंग आपके मैंने सभी के सामने यहाँ पर बता दिया है कि ये जिन जिन के सिलेबस में उन सबके इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। एज अब अगर एज प्रेजेंट की बात करें तो सेकंड सेमेस्टर में जैसे आर यू है, एम एल ए सी यू है, महर्षि विद्यानंद सरस्वती है, तो काफ़ी और M.A के सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए भी तो ये जनरली इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, ठीक है। तो फोकस ऑन इट। देखिए अब इनके राजनीतिक विचारों को पढ़ें, इससे पहले हमने थोड़ा इनका एज अ बायोग्राफी आपके सामने रख दिया है। तो देखिए कि राजा राममोहन राय का जन्म है वो 22 मई 1722 को हुगली जो बंगाल में है वहां पे होता है। उनके पिता का नाम है रमाकांत, माता का नाम तारिणी देवी। अब देखिए एक चीज यहाँ पर मैं आपको नोट करवाना चाहूंगा कि इनके पितामह, पितामह यानी दादाजी, पितामह, पितामह यानी दादाजी, तो दादाजी हैं वो बंगाल की जो नवाब थे ना, बंगाल के नवाब, उनके अंतर्गत काम करते थे या उनके सहयोग में या उसे साधन्य में मतलब काम करते थे। और इसलिए इनके दादाजी का नाम था कृष्णचंद्र बनर्जी, कृष्णचंद्र बनर्जी इनका नाम था, ठीक है ना, कृष्णचंद्र बनर्जी। लेकिन बंगाल ने जब इनके दादाजी के कार्य को देखकर सराहा और उसके उपलक्ष्य में एक उपाधि दी थी। इनके दादाजी को कौन सी उपाधि दी थी? कृष्णचंद्र बनर्जी, ठीक है। अब इन्हें इन बंगाल के नवाब ने खुश होकर उपाधि दी थी राय राय। क्या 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 उपाधि दी थी? राय राय। लेकिन बाद में ये राय राय शॉर्ट में जा बनकर सिर्फ राय बन गया, और ये जो उपाधि है इसके बाद ये उपाधि इनके अपने राजा राममोहन राय के साथ जुड़ जाती है, ठीक है। ये एक बार तो आप ध्यान रख लीजिएगा। अब आगे बात करते हैं <clears throat> तो टैलेंटेड थे, तो बाल्यकाल से ही ये प्रतिभा के धनी थे, यानी इनके जो हुनर है वो ऑटोमेटिकली सामने आ चुके थे। अब देखो 15 वर्ष की जब ये थे ना, उस समय इन्होंने बंगला, फारसी, अरबी, हिंदी और संस्कृत इन भाषाओं को समझ लिया था या इन भाषाओं को समझ हो गई थी उन्हें, यानी इतनी भाषाओं का नॉलेज ऑलरेडी हो चुका था 15 ईयर एज में। इसके अलावा नेक्स्ट बात करते हैं इनकी रचनाओं में, ध्यान रख लीजिएगा कि रचना में 1815 के आसपास ब्रह्मसूत्र का बंगला में अनुवाद किया, जो बेहतरीन कार्य था इनका। इसके अलावा 1821 के आसपास Samvad Kaumudi, very very important exam में काफी बार आ चुके हैं। संवाद कौमुदी रचना किसकी है? राजा मोहन राय की। कौन सी भाषा में है? बंगला भाषा में ये पत्र है जो प्रकाशित होता था। इसी प्रकार फारसी में मिरात तुल अखबार, ये फारसी भाषा का पत्र था जो प्रकाशित होता था। इसी के साथ बात करें तो उन्होंने एक सिंपल और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि धर्म और दर्शन, धर्म और दर्शन की विद्वानों की एक प्रकार की विचार गोष्ठी बनाई उन्होंने कि भाई धर्म और दर्शन के लिए हम विद्वानों के एक कार्यशाला रखते हैं और उस पर विचार विमर्श करते हैं। तो इसके लिए उन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना करी थी 1815 के आसपास, ठीक है। और एक इनका बेहतरीन कार्य जो शानदार कार्य लिस्ट के अंतर्गत आता है वो है 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना। ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ब्रह्म समाज की स्थापना जो एक उदार नेचर के साथ और सभी धर्म के एक अनुकूल वातावरण के साथ एक अच्छे समाज की सभी पेश करने के लिए इसको स्थापित किया था, ठीक है। आगे देखिए 1832 में सुधार अधिनियम इनके प्रयासों से पारित हुआ था और इसके तहत क्योंकि ये विलियम बेंटिक थे तो उनके इनके प्रयास से ये सुधार अधिनियम पारित हुआ था। इसके तहत सती प्रथा पर निषेध रोक लगा दी थी, क्योंकि ये इनके पारिवारिक किसी न किसी इशू की वजह से ये चाहते थे कि ये प्रथा है वो समाज के लिए और महिलाओं के लिए बिल्कुल गलत है, क्योंकि वह उनके हक और सम्मान की बात हुआ करते थे। आगे देखें, 20 सितंबर 1833 को ये ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनका देहांत हो जाता है। तो अब ये तो इनके एक थोड़ा आपके सामने बहुत ज़्यादा इनकी लाइफ हिस्ट्री जो मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट रही है। अब उसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपके सामने रखे जो एग्जाम में आते हैं। अब बात करते हैं कि <clears throat> भले ही राजा राममोहन राय का जीवन धार्मिक और सामाजिक रहा, लेकिन उन्होंने राजनीति के संदर्भ में भी अपने विचार दिए हैं। वे ये ये नहीं कहते कि भाई राजनीति के संदर्भ में ये विचार है, बट देखो कहने का मतलब है कि ये विद्वान थे ऑलरेडी, इनका हर क्षेत्र में उनकी थ्योरी, इनका एक नजरिया, एक दृष्टिकोण था। तो इनके नजरिए में राजनीतिक दृष्टिकोण के संदर्भ में उनके विचार क्या रहे राजनीतिक क्षेत्र में, तो वो आपके सामने रख रहे हैं। और ये ध्यान रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और हम चाहते हैं कि ये भारतीय विद्वानों की जो क्लास की जो सीरीज आपके लिए शुरू की है ना, उसको रेस्पॉन्स मिलना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये करंट एग्जाम के अकॉर्डिंग या हम कहें ना कि यूट्यूब में काफ़ी ऐसा होता है कि कोई ट्रेंड होता है तो ही टॉपिक बनाते हैं, लेकिन ये हमने सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाया है। यस, आप देख रहे हो तो, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जो मेरे हैं वो कहते हैं कि सर हमारे लिए ये कर लीजिए, भले ही वो एक दो स्टूडेंट होता है, मैं उनके लिए हेल्प के लिए हमेशा तैयार रहता हूँ, बस थोड़ा टाइम अरेंजमेंट होना चाहिए। लेकिन हम चाहते हैं कि आप इन्हें आगे भी शेयर करें ताकि जिनको जरूरत हो उन तक ये क्लास पहुँच पाए, ठीक है। अब देखिए इनके राजनीतिक विचारों की हम बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं, पहला पॉइंट ले लेते हैं, व्यक्तिगत एवं राष्ट्रीय स्वतंत्रता का प्रतिपादन।
यानी राजा राममोहन राय का व्यक्तिगत और राष्ट्रीय स्वतंत्रता को लेकर क्या उद्देश्य, क्या नजरिया था, वो आपको समझा देते हैं। देखिए सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखना कि राजा राममोहन राय हृदय और मस्तिष्क से उदार थे, तो इस तरह से स्वतंत्रता के प्रति उनका अगाध विश्वास था, ठीक है। उदार व हृदय से, हृदय से स्वतंत्रता के अगाध विश्वासी थे, यानी वे स्वतंत्रता को इम्पोर्टेंस देते थे। स्वतंत्रता को क्या करते थे, इम्पोर्टेंस देते थे। जैसे कि आ, इनके ये जो इन विचारों से प्रभावित थे, जैसे कि लॉक, जॉन लॉक, आप जानते हैं ना जॉन लॉक, इसके अलावा Grotius, Grotius, Thomas Paine, note कर सकते हैं थॉमस पेन। ये जो विद्वान है ना, ये तीन विद्वान जो मैंने आपके सामने रखे हैं, ये प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन किया। इन्होंने व्यक्ति के कौन से अधिकारों का और स्वतंत्रता का समर्थन किया है, प्राकृतिक अधिकारों का। तो इस प्रकार से, इस प्रकार से राजा राममोहन राय ने भी ये माना कि व्यक्ति को उसके प्राकृतिक अधिकार मिलने चाहिए, व्यक्ति को उसके प्राकृतिक अधिकार मिलने चाहिए। जैसे कि जॉन लॉक, ये सामाजिक समझौतावादी विचारक है, जान, जानते हैं, इन्होंने प्राकृतिक अधिकारों को आ, इस समाज में और राजनीति के लाके पेश किया था और इनका समर्थन इन्होंने भी किया है। तो अब यहाँ पर राजा राममोहन राय भी ये कहते हैं कि व्यक्ति को प्राकृतिक अधिकार मिलने चाहिए, उसको स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट चीज आपको डिस्कशन करवा समझाना चाहूंगा कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता का मतलब होता है कि व्यक्ति को उसके कार्य में, व्यक्ति को उसके जीवन में काम करने की स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, विचार की स्वतंत्रता होनी चाहिए, उसे राज्य के द्वारा उस पर कोई बंधन नहीं थोपा जाना चाहिए। तो ये होती है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, यानी व्यक्ति के हित, व्यक्ति के कल्याण और व्यक्ति के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए राज्य उस पर रोक न लगाकर व्यक्ति को थोड़ा स्वतंत्रता दे, थोड़ा फ्रीडम फील दे उसको। ये होता है व्यक्तिगत स्वतंत्रता। लेकिन यहाँ पर राजा मोहन राय ये भी कहते थे, यानी पूरी तरह से इनके फॉलोअप के तौर पर नहीं, वे ये भी कहते थे कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता जरूरी है, जो व्यक्तित्व के लिए और व्यक्तित्व के विकास के लिए आवश्यक होती है। लेकिन वे एक जगह राज्य को भी कहते थे कि एक राज्य जो है वह भी व्यक्ति के लिए काम कर रहा है, तो व्यक्ति के काम करने के इस राज्य के इस लक्षण की वजह से वे राज्य से भी कुछ काम करने की उम्मीद रखते थे। जैसे अगर बात करें तो ये कहते थे कि भाई राज्य को भी समाज सुधार का कार्य करना चाहिए या शैक्षणिक व्यवस्था का पुनर्निर्माण करना चाहिए। यानी कहने का मतलब व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, व्यक्ति को आजादी दी जाए। इसका मतलब ये नहीं कि राज्य को पूरी तरह से नकारा कर दिया जाए, नहीं, इन्होंने कहा कि राज्य को भी समाज सुधार के कार्य करने चाहिए। तो ये विचार क्या हुआ? ये विचार हुआ व्यक्तिगत स्वतंत्रता। समझ में आ गया? I think मुझे लिखवाने की जरूरत तो नहीं होगी, या फिर एक बार चलो लिखवा देते हैं। लिखिए, व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अर्थ व्यक्ति को इनके क्षेत्र में पूर्णतः स्वतंत्रता प्रदान करना ताकि स्वैच्छिक रूप से कार्य एवं विचार अभिव्यक्त कर सके। ठीक है, लेकिन लेकिन राय, राजा राममोहन राय राज्य से भी अपेक्षा करते थे कि राज्य द्वारा समाज सुधार समाज सुधार के कार्य किए जाने चाहिए। यानी कहने का मतलब है कि व्यक्ति को ही अधिकार या व्यक्ति को ही पूर्णतः स्वतंत्रता देकर अव्यवस्था भी हो सकती है। तो वे कहते थे कि यहाँ व्यक्तिगत आजादी बिल्कुल जरूरी है, लेकिन यहाँ पर राज्य को भी इंपॉर्टेंस दिया, राज्य को भी जिम्मेदारी दी और राज्य को भी बताया कि आपका भी दायित्व है समाज सुधार करना, शिक्षा की व्यवस्था करना या समाज में जो संभावित समस्या है उसका समाधान करना। तो इसके लिए हो सके तो वो व्यक्ति के ऊपर कुछ नियम भी बना सकता है। तो इस तरह से राजा राममोहन राय व्यक्ति स्वतंत्रता के हिमायती होते हुए भी राज्य को या राज्य के दायित्व को शामिल करना न भूले। और ये बहुत ही बढ़िया थिंग्स होती है कि आप एक ही जगह पूरी स्वतंत्रता दे दो, अव्यवस्था हो जाती है। इसलिए यहाँ पर राज्य के दायित्वों का आभास कराते हुए राज्य को भी कार्य करने की अपेक्षा की और कहा गया है कि राज्य जो है वह निर्बल और असहायों की रक्षा करता है।
राज्य जो है वो अपने अंदर निर्बल और असहाय लोग होते हैं ना, उसकी रक्षा करता है, उसकी स्वतंत्रता की रक्षा करता है। अगर व्यक्तिगत स्वतंत्रता कर दी जाए तो निर्बल व्यक्ति है वो कमजोर हो जाएंगे, इसलिए राज्य है वो सभी को साथ में लेकर चलता है। समझ में आया कि नहीं आया? तो यही बात यहां पर आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो आपको बता रहा हूं उस पर ध्यान देते हैं। यानी अब मैं आपको समझाने जा रहा हूं नेक्स्ट दूसरा जो विचार है राजा राममोहन राय के आ, राष्ट्रीय स्वतंत्रता के संबंध में, ठीक है, क्योंकि एक साथ दो पॉइंट करवा रहा हूं ना। राष्ट्रीय स्वतंत्रता क्या है ये भी समझ लीजिए, व्यक्तिगत स्वतंत्रता तो आपको समझ में आ गई है। तो देखिए यहां पर हम बात करते हैं तो राजा राममोहन राय है देश से बहुत ज्यादा अथाह प्रेम करते थे, यानी देश से प्रेम था उन्हें, देश से प्रेम था, ठीक है। देखो राष्ट्रीय स्वतंत्रता का मतलब है एक राष्ट्र होने, एक राष्ट्र के नागरिक है उस दरमियान आपके अंदर क्या भाव इमोशंस है और राष्ट्र की स्वतंत्रता के बारे में क्या सोचते हैं। तो ये प्लेट अपने बात करते हैं राजा राममोहन राय की, तो बौद्धिक और सामाजिक मुक्ति के समर्थक थे और राजनीतिक स्वतंत्रता में उनका पूर्ण विश्वास था। लेकिन साथ ही यह भी सत्य है कि वे प्रबुद्ध, यानी उनका एक कहने का मतलब था कि बेशक राष्ट्र को स्वतंत्रता दी जानी चाहिए, लेकिन ये एक तरह से ये भी कहते थे कि अगर एक राष्ट्र के ऊपर किसी एक बुद्धिमान, किसी एक बुद्धिमान राष्ट्र के द्वारा शासन किया जा रहा है तो उससे लाभ मिलेगा, उससे जनमानस के ऊपर भी सकारात्मक प्रभाव मिलेगा। समझिए, भारत आजाद नहीं था उस समय, भारत के ऊपर किसका अधिकार था? इंग्लैंड का। तो कुछ मायनों में ये मानते हैं कि इंग्लैंड है वो एज ए नॉलेज के तौर पे, एज ए बुद्धि के तौर पे वह भारत से ज्यादा विकसित था। तब ये कह रहे हैं कि राष्ट्रीय स्वतंत्रता बेशक जरूरी है जो व्यक्तित्व और एक समाज को नई दिशा देते हैं, लेकिन उन्होंने ये भी कहा, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि अगर, कि अगर एक समझदार प्रबुद्ध राष्ट्र है वह किसी देश पर शासन कर रहा है तो उसके शासन का फायदा लाभ उनके देश को मिलेगा और उसकी सोच जो है शासन करने की वह लोगों के, उस राज्य के लोगों के ऊपर पड़ेगी। तो इस प्रकार से ये व्यक्ति राष्ट्रीय स्वतंत्रता का हिमायती होते हुए भी उन्होंने ये भी कहा कि एक अच्छा राष्ट्र अगर समझदार बुद्धि वाला राष्ट्र है, अगर वह किसी देश के ऊपर शासन कर रहा है तो उसका फायदा उस कमजोर या उस आप मतलब उस तरह के नॉलेज न रखने वाले शासन के लिए तो फायदा होगा। तो इस तरह से यहाँ पर उन्होंने ये कहा गया, कहने का मतलब है शॉर्ट में लिखवाने से ज्यादा आपको समझा दिया उदाहरण से कि राष्ट्रीय स्वतंत्रता के पक्ष में होते हुए भी उन्होंने इंग्लैंड की भारत के ऊपर शासन को कुछ हद तक उचित भी ठहराया था, ठीक है। और देखा जाए तो यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा कि वे इस तरह से इनके इन विचारों से एक चीज तो क्लियर हो गई कि वे कांग्रेस के उदारवादी से भी ज्यादा उदारवादी थे और अंग्रेजों की शासन व्यवस्था को भारत के लिए एज ए सपोर्टिव मानते थे कि भाई वो नॉलेजेबल है, सभ्य है, तो उनके यहाँ शासन करने से हमें सीखने को मिलेगा और हमें लाभ मिलेगा। इस तरह से यहाँ पर राजा राममोहन राय ने प्रत्येक व्यक्ति से आत्म अनुशासित की भी बात कही। तथा बुद्धि संपन्न राष्ट्र द्वारा शासन किए जाने पर इसका लाभ व जनमानस सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, सकारात्मक प्रभाव। ठीक है, तो ये मैंने पहला विचार आपके सामने रख दिया, समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं दूसरा, प्रेस की स्वतंत्रता, क्योंकि प्रेस यानी व्यक्ति को अपने विचारों को अभिव्यक्त करने की आजादी। प्रेस मीडिया आप समझते हैं ना, न्यूज़पेपर वगैरह। तो इंग्लैंड ने क्या कर दिया था, मतलब अंग्रेजों ने भारत के ऊपर उस समय उनको लगा कि भाई देश विरोधी साहित्य प्रिंट हो रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं, तो उन्होंने प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया था। तो इस तरह से उन्होंने प्रेस की आजादी के लिए भी प्रयास किए थे। प्रेस की स्वतंत्रता, प्रेस की स्वतंत्रता। देखिए यहां पर हम बात करते हैं कि 1823 के आसपास मिल्टन, मिल्टन द्वारा प्रेस की स्वतंत्रता पर क्या लगा दिया था, प्रतिबंध। प्रतिबंध का मतलब है कि अब कोई भी है वो प्रिंट नहीं कर सकता। जैसे मान लीजिए मेरे विचार है तो मैं पत्रिका नहीं निकाल सकता, मैं न्यूज़पेपर प्रिंट नहीं कर सकता, क्योंकि अंग्रेजों को ये लग रहा है कि भाई देश विरोधी साहित्य प्रकाशित हो रहे हैं, तो उन्होंने प्रिंट मीडिया पर, प्रेस मीडिया पर रोक लगा दी। जबकि अब यहाँ पर ये होता है कि राजा राममोहन राय को लगा कि भाई ये अंग्रेजों को अकॉर्डिंग तो उन्होंने लगाया भाई सही भी हो सकता है, लेकिन हमें हमारी इस आज़ादी को छीन लिया उन्होंने। प्रेस पर प्रतिबंध लगाना ये मानते थे कि उचित नहीं है, क्योंकि, क्योंकि यहां पर हम बात करें तो लिखित, लिखित अभिव्यक्ति, लिखित अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सभी को होनी चाहिए। सभी को क्या है? होनी चाहिए। कहने का मतलब समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? उन्होंने ये कहा सिंपल सीधे सीधे कि भाई व्यक्ति को अपने विचारों को अभिव्यक्त करने की आजादी होनी चाहिए, विचारों पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता। इसलिए राजा राममोहन राय के अलावा और भी विद्वान थे जो एक साथ मिलकर अंग्रेजों के इस प्रेस जो प्रतिबंध लगाए थे इसके ऊपर उन्होंने एक वापिस याचिका न्यायालय में पेश की, जिसके साथ हम बात करें तो द्वारकानाथ ठाकुर थे उनके साथ, द्वारकानाथ ठाकुर थे, और इसी तरह हरचंद्र घोष थे, हरचंद्र घोष थे, शॉर्ट में पीछे नाम लिख पा रहा हूँ। और बात करें गौरी शंकर बनर्जी, कौन और? गौरी शंकर बनर्जी। और एक और नाम आप ऐड कर सकते हैं, वह है प्रसन्न कुमार टैगोर, प्रसन्न कुमार टैगोर। तो इन सबने मिलकर प्रेस, अंग्रेजों के द्वारा लगाई गई प्रेस पर प्रतिबंध को के लिए एक याचिका, एक याचिका है वो न्यायालय में भेजी। कहाँ भेजी? न्यायालय में, कि भाई ये सही नहीं है और इस पर प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए। तो न्यायालय के द्वारा, क्योंकि वो भी अंग्रेजों की थी, तो उन्होंने क्या कर दिया, ये जो इनकी जो याचिका थी उसको क्या कर दिया, अस्वीकार कर दिया। यानी उन्होंने भी कहा कि अंग्रेजों ने प्रतिबंध लगाया वो सही है। तो फिर इसके बाद राजा मोहन राय के प्रयास हैं वो ब्रिटिश सम्राट तक पहुंचते हैं। कहां तक पहुंचते हैं? ब्रिटिश सम्राट, यानी कि ब्रिटिश सम्राट के पास प्रेस की स्वतंत्रता के लेकर याचिका ले जाते हैं और वहां उन्हें ये समझाने का प्रयास करते हैं कि व्यक्ति स्वतंत्र है तो उसे विचारों की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए, और व्यक्तिगत स्वतंत्रता विचारों की स्वतंत्रता से किसी कहीं पर भी किसी क्रांति को जन्म नहीं दिया है, तो आप क्यों प्रतिबंध लगा रहे हैं? मतलब इतनी दलील देने के बाद भी सम्राट हैं वो क्या कर देते हैं, इनकी याचिका को अस्वीकार कर देते हैं। लेकिन फिर भी देखा जाए तो इनके प्रयास है वो कहीं ना कहीं, इनके प्रयास कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट थे। तो जब अंग्रेजों ने इनके इस प्रयास को सराहना नहीं और स्वीकार नहीं किया, तो उन्होंने क्या किया कि फारसी में जो पत्रिका छप रही थी, क्योंकि अब विरोध करना है, विरोध का मतलब तो वो यहाँ पर विरोध भी ऐसा हो जो सीधे उनकी अंतरात्मा को झिझोरे, तो इस तरह से उन्होंने फारसी भाषा में जो प्रकाशित हो रहा था पत्र आ, मिरातुल, मिरातुल उल, ठीक है ना, यानी आपको एक लिखाया था मिरात उल, जो आपको सबसे पहले इसके बारे में लिखवाया था, और आपको हाँ बिल्कुल लिखवाया था, इसका आपको याद होगा इसके बारे में, क्योंकि मिरात उल अखबार था। क्या था? मिरात उल अखबार था और इस अखबार को उन्होंने प्रिंट करवाना बंद करवा दिया कि भाई उनको लगे तो सही, मिरात उल अखबार, ठीक है, हाँ बिल्कुल आपको पता है। तो इसको उन्होंने क्या कर दिया, प्रिंट करना या जब मतलब जो वो लिख रहे थे पत्र निकालना वो बंद कर दिया, ताकि अंग्रेजों के ऊपर ये प्रभाव पड़े। और इसके अलावा धीरे धीरे उन्होंने अपने स्तर पर अनेक प्रयास किए, जिसमें संवाद कौमुदी है उसका प्रकाशन किया। इसके अलावा उन्होंने इंग्लिश मैगजीन भी निकाली थी, एक इंग्लिश मैगजीन जो शायद आपके एग्जाम में आ सकता है, ब्राह्मणिकल मैगजीन, नोट कर लीजिएगा, ब्राह्मणिकल मैगजीन, ये इंपॉर्टेंट है और इसको आप नोट कर लीजिएगा। क्या कर लीजिएगा नोट, क्योंकि ये पत्रिका उन्होंने निकाली थी, यानी अपने प्रयास तो किए ताकि व्यक्तियों तक अपने विचार पहुंचाए जा सके, उन्हें राजनीतिक सोच विकसित की जा सके। ओके, तो ये था इनका प्रेस की स्वतंत्रता को लेकर उनका जो विचार था वो मैंने आपके सामने रखा। अब बात करते हैं नेक्स्ट इनके राजनीतिक विचारों में जो इंपॉर्टेंट है, न्यायिक स्वतंत्रता का स्वरूप। न्यायिक स्वतंत्रता का स्वरूप देखिए, अब ये इन्होंने क्यों कहा कि भाई न्यायिक स्वतंत्रता का मतलब है कि भाई अंग्रेजों के जो न्याय व्यवस्था है उसमें एक सुधार होना चाहिए। सुधार के लिए कहा कि भाई जो भी न्यायाधीश हो, भले वो भारतीय हो या यूरोपीय हो, उसको सभी का न्याय करने का अधिकार होना चाहिए, दलीलों को सुनने का। क्योंकि उस समय ऐसा क्यों हुआ, तो देखो उन्होंने कहा 1827 में, नोट कर लीजिएगा कि भी 1827 में एक अधिनियम आया था। क्या आया था? एक अधिनियम आया, और इस अधिनियम में एक ये बात रखी गई, ये कहा गया कि जो हिंदू और मुसलमान है वो ईसाई पर कभी अभियोग नहीं चला सकते। इसमें क्या कहा, हिंदू व मुसलमान अंग्रेज पर अभियोग नहीं चला सकते, नहीं चला सकते। कहने का मतलब है कि हिंदू और जो मुस्लिम, मतलब जूरी, जूरी में जज, यानी ये कहा गया कि अगर जज के तौर पर हिंदू हो या मुसलमान हो तो उन्हें कदापि ये अधिकार नहीं है कि वह अंग्रेजों के केस की सुनवाई करें और उनके ऊपर अभियोग लगाएं। तो ये तो एक जातिगत भेदभाव हुआ। यानी वे, कहने का मतलब है ये वे चाहते थे कि भाई न्यायाधीश और जूरी की प्रतिष्ठा बनी रहे, न्यायाधीशों एवं जूरी की प्रतिष्ठा को बनाए रखना चाहते थे, लेकिन लेकिन जातिगत भेदभाव का विरोध किया। जातिगत भेदभाव का क्या किया? विरोध किया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? क्यों जातिगत भेदभाव? अरे जातिगत भेदभाव हुआ ना कि भाई हिंदू मुस्लिम है वो अंग्रेजों के केस को नहीं सुन सकते, लेकिन अंग्रेज है वो इनका केस लड़ आ, केस सुन सकते हैं, उन्हें सजा भी दे सकते हैं। तो ये तो गलत हुआ ना। यानी न्यायिक स्वतंत्रता के अंदर कहा कि सभी को न्याय का पूर्ण स्वतंत्रता होनी चाहिए, सभी को न्याय का हक होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि भाई न्यायाधीश और न्यायाधीशों की जो मंडली होती है उसको जूरी कहते हैं, तो न्यायाधीश एवं न्यायाधीशों की जूरी जूरी को पूरा सम्मान मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ पर इन्होंने जातिगत आधार पर भेदभाव कर दिया, जिसका विरोध किया था राजा राममोहन राय ने, क्योंकि ये एक्ट जो बना था वो गलत था कि हिंदू मुस्लिम अंग्रेजों का अभियोग नहीं लड़ सकते, ये कहाँ का न्याय, ये कैसी न्याय व्यवस्था होगी, तो इसलिए इनका विरोध किया था। और इसके लिए उन्होंने अधिकार पत्र अधिनियम यानी एक प्रवर समिति, उस समय एक लोक सदन हुआ कर, मतलब सदन होते जैसे आज के समय सदन है ना, वैसे संसद है वैसे ही लोक सदन जो थी उसकी प्रवर समिति, कौन सी समिति? प्रवर, प्रवर समिति को अपना प्रस्ताव भेजा और ये बताने की कोशिश की कि भाई ये पूरी तरह से सही नहीं है, उसका सुधार किया जाना चाहिए। तो फिर बाद में भारतीय आपराधिक विधि संहिता तैयार की जाए जिसमें बहुत अधिक व्यवस्था हो। तो कहने का मतलब बाद में धीरे धीरे राजा राममोहन राय के इसी प्रयासों से और उनके इसी तरह से जैसे बात करते हैं यहाँ पर, उन्होंने लोक सदन में अपनी समिति में प्रस्ताव भेजे और अलग अलग तरह पर उन्होंने अपनी कोशिशें की, तब जाकर कहीं ना कहीं ये सुधार बाद में देखने को मिला। तो ये एक बहुत बड़ा इनका एक योगदान होता है और तभी तो इनकी मान्यताओं को ध्यान में रखकर ही भारतीय आपराधिक विधि संहिता तैयार हुई। क्या हुई? भारतीय आपराधिक विधि संहिता, मतलब कुछ हद तक न्याय के क्षेत्र में भी बेहतर करने का प्रयास किया, जो इनके प्रयास बाद में सफल भी हुए। अब आगे बात करते हैं, ये तो था इनका न्यायिक स्वतंत्रता को लेकर विचार, ठीक है। अब आगे देखिए, नेक्स्ट जो यहाँ पर आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, प्रेस की स्वतंत्रता होगी, न्यायिक व्यवस्था के ऊपर आपको विचार दिया। अब प्रशासनिक व्यवस्था का स्वरूप देखिए, व्यवस्था का स्वरूप, ठीक है। ये देखिए, अब देखो कहने का मीन्स है कि 1833 की ही बात करें, लोक सदन, लोक सदन में समिति थी प्रवर समिति। कौन सी समिति? प्रवर समिति, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, प्रवर समिति। तो प्रवर समिति के समक्ष उन्होंने साक्ष्य प्रस्तुत करते हुए कहा कि प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार होना चाहिए। इन्होंने इसमें आ, कुछ साक्ष्य प्रस्तुत किए। साक्ष्य, साक्ष्य के तौर पे उन्होंने कहा कि भाई प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार होना चाहिए, प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार की जरूरत है। किसकी जरूरत है? सुधार, क्योंकि अंग्रेज जो शासन कर रहे देखो मतलब शासन चलाना उसी को प्रशासन कहते हैं। अंग्रेजों के द्वारा ये प्रशासन चलाया जा रहा था। तो फिर राजा राममोहन राय ने इस प्रशासनिक व्यवस्था में सुधार को लेकर प्रवर समिति के समक्ष कुछ साक्ष्य और कुछ विचार रखे ताकि अंग्रेज प्रशासन को और बेहतर कर सके। तो इसके लिए उन्होंने क्या सिफारिशें की, इसके लिए उन्होंने क्या सिफारिशें की जो बाद में कहीं ना कहीं जाकर अंग्रेजों के द्वारा प्रशासन को सुधारने को लेकर कुछ प्रयास जरूर किए गए थे। तो उन्होंने प्रशासन को सुधारने के लिए जो दलीलें दी या जो सिफारिशें रखी वो थी देसी लोक सेना की स्थापना, देसी लोक सेना की स्थापना की जाए, ठीक है। दूसरा उन्होंने जो सिफारिश रखी उसके अंदर रखा कि भाई देशवासियों को अधिक नौकरियां, यानी देश के लोग हैं ना, तो देशवासियों को अधिक नौकरियां व उच्च पद, उच्च पद मिले, क्योंकि अंग्रेजी उच्च पद पर रहते थे, भारतीयों को उच्च पद हैं वो नहीं दिए जाते थे। इसके अलावा रेत की दशा में सुधार, रेत की दशा में सुधार किया जाए। रेत की दशा मतलब वो जो होते थे ना अंग्रेजों के द्वारा भारतीयों, भारतीय कृषि पर जो टैक्स लगाने की जो प्रथा थी, जिसके अंदर रेत बाड़ी कहते हैं या अलग अलग नियम बढ़ाए थे, तो वो आप ऑलरेडी इसके बारे में पढ़ भी चुके होंगे। तो उसमें सुधार की बात करिए। और तीसरा यहाँ पर रखा कि रक्षा के लिए कानूनों का निर्माण किया जाए, या इसकी बात करें इनकी रक्षा के लिए, रक्षा के लिए सुधार कानून, यानी किसानों की रक्षा हो उसके लिए सुधार कानून बनाया दिया जाए। एंड the next यहाँ पर हम बात करते हैं, एक और दलील रखी उन्होंने कि स्थायी भूमि प्रबंध हो, स्थायी भूमि प्रबंध। तो कहने का मतलब यह है कि ये इनके, ये इनके समाज सुधार के तौर पे के लेकिन एक तरह से देखा जाए तो प्रवर समिति के समक्ष उन्होंने अपने सुझाव, अपनी सिफारिशें रखी, तो राजनीतिक विचारों में आता है और इस तरह से उन्होंने एक अच्छे शासन के बारे में वकालत करी थी। समझ में आ गया? तो ये थे इनके यहाँ पर प्रशासनिक व्यवस्था के अंतर्गत सुधार। अब आगे बात करते हैं नेक्स्ट इंपोर्टेंट, तो देखिए अब हम बात करते हैं इनके राजनीति और कानून के माध्यम से समाज में सुधार। राजनीति एवं कानून के माध्यम से समाज में सुधार, समाज में सुधार। देखिए प्यारे विद्यार्थियों, यह देख कहने का मतलब है कि अगर आप कुछ बेहतर करना चाहते हैं तो आपके पास कुछ पावर तो होना चाहिए ना, कुछ नॉलेज उस फील्ड का होना चाहिए, तभी तो आप काम कर पाएंगे। तो उनके पास नॉलेज तो बहुखूबी था, तो उन्होंने राजनीति और कानून के सहारे समाज में बेहतरीन करने के लिए काम किया। जैसे अगर बात करें, क्योंकि वो तो आप देखो जानते ही है, ये महान समाज सुधारक थे, महान समाज सुधारक थे। अब इसी की बदौलत देखा जाए तो उन्होंने समाज में बहुत सी व्यवस्थाएं की और बहुत से ऐसे कानूनों के अंतर्गत अपना पूरा अथक प्रयास किया ताकि समाज में सुधार हो सके। तो उसके लिए इन्हीं के प्रयासों से, इन्हीं के प्रयासों से विलियम बेंटिक के समय, विलियम बेंटिक, बेंटिक के समय सती प्रथा, सती प्रथा को क्या कर दिया, निषेध कर दिया था कि भाई ये स्त्रियों के लिए बिल्कुल गलत है, समाज में स्त्रियों के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, इस पर सती प्रथा तो आप जानते हो ऑलरेडी। तो 1832 के आसपास विलियम बेंटिक के साथ मिलकर प्रयासों से सती प्रथा पर रोक लगा दी गई, जो एक गलत था और समाज को आ, सुधारने के लिए ये करना भी जरूरी था। इसके अलावा वे स्त्री पुरुष की समानता के समर्थक थे, स्त्री पुरुष की समानता के समर्थक थे। ठीक है, ये जानना बहुत जरूरी है। अब बात करते हैं नेक्स्ट इनके विचारों के अंतर्गत, वो है मानवतावाद और विश्व बंधुत्व एवं विश्व बंधुत्व। देखो मानवतावाद का मतलब है मानव के हक में सोच और मानवीयता को बढ़ावा देने के लिए जो विचार होते हैं वो मानवतावाद। क्योंकि यहाँ पर बात करते हैं तो राजा राममोहन राय है वो मानवतावादी भी थे, मानवतावादी थे, यानी मानव के बारे में सोचना, मानवीय हक के लिए विचार करना मानवतावादी की ओर आता है। इसलिए वे एक मानव को सभी राज्यों में उसको सम्मान दिए जाने का हक था। कहने का मतलब है कि राजा राममोहन राय मानते थे कि विश्व नागरिकता मिले, यानी एक व्यक्ति को एक ही देश की नागरिकता ना मिले, उसे विश्व नागरिकता के तौर पे पहचाना जाए। <clears throat> इसलिए वे विश्व नागरिकता के प्रतिपादक, विश्व नागरिकता के प्रतिपादक थे। क्या थे? विश्व नागरिकता के प्रतिपादक थे और साथ ही विश्व बंधुत्व की धारणा रखते थे। विश्व बंधुत्व की धारणा यानी विश्व में सभी भाईचारे से रहे, सभी के मध्य एक बंधुत्व, एक भाईचारे का बंधुत्व रखा रहे। इसलिए वे चाहते थे कि एक भाईचारा हो, बंधन न हो, कंट्रोल ना हो, इसलिए वे सार्वभौमिकता पर विश्वास करते थे। किस पर विश्वास करते थे? सार्वभौमिकता में विश्वास, कि एक व्यक्ति का पूरा विश्व है और पूरा विश्व उस व्यक्ति के लिए भी है, इस प्रकार से उसको सभी जगह सम्मान दिए जाए, इस प्रकार से विचार उनके रखते थे और वे समस्त मानव जाति को एक परिवार मानते थे। विश्व बंधुत्व का मतलब ही यही होता है, समस्त मानव जाति को परिवार मानते थे। और यही इनकी सोच है ना, वो विश्व बंधुत्व, जैसे कैसे ना वसुधैव कुटुंबकम, पूरा विश्व मेरा परिवार है, यही सोच इनके विचारों में नजर आती है। और इनके मित्र थे बेंथम, जेरमी बेंथम, वो तो इनके विचारों के कायल थे। कायल का मतलब कहते हैं ना, प्रशंसा करते थे। इस तरह से देखा जाए तो राजा राममोहन राय है ना, वो एक ऐसे विश्व संगठन की स्थापना करना चाहते थे जहां अगर दो देशों के मध्य कोई मतभेद हो रहा है तो उसका निपटारा हो जाए। जैसे अभी वर्तमान की बात करें, यूएनओ संयुक्त राष्ट्र संघ है कि नहीं, दो देशों के मध्य झगड़े होते हैं तो वहां निपटारा होता है। तो इस तरह से बात करें, विश्व संगठन की कल्पना की थी उन्होंने, विश्व संगठन जिसके जरिए विश्व के आप देशों के आपसी मुद्दों को निपटारा किया जाए। तो इस तरह से उनकी सोच थी, वो पूरे मानव के लिए और एक विश्व कल्याण के लिए ये सोच थी और इसीलिए उन्होंने ये विचार सबके समक्ष भी रखे। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी की उम्मीदों के अकॉर्डिंग ये क्लास अब यहाँ तक पहुँचते हैं और हम क्लास को समाप्त करते हैं। आज हमने राजा राममोहन राय के राजनीतिक विचारों का जितना भी सारांश था वो आपके सामने रख दिया। आई होप क्लास आपको एंजॉयफुल और इंफॉर्मेटिव लगी होगी, नॉलेजेबल लगी होगी। तो प्लीज क्लास को जरूर शेयर करें और मुझे मोटिवेशन मिलना चाहिए आपको जल्द क्लास अगली मिले। तो थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।